हाय एवरीवन, एसके सिलेक्ट्स के इस खास वीडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मेरा नाम है नीव गोस्वामी। तो Super 4 के चौथे मुकाबले में आमने सामने होंगे भारत और श्रीलंका। जी हाँ, ये होगा भारत का दूसरा Super 4 का मुकाबला और ये मुकाबला खेला जाएगा 12 सितंबर को कोलंबो के R. Premadasa Stadium में। अब इस मुकाबले के लिए आपकी फैंटेसी 11 कैसी होनी चाहिए, इस इंपॉर्टेंट मुकाबले के लिए आपकी फैंटेसी 11 में कौन कैप्टन और वाइस कैप्टन होना चाहिए, ये सब और भी बहुत कुछ हम जानने वाले हैं आगे इस वीडियो में। लेकिन उससे पहले कर लीजिए आप एक छोटा सा काम, और वो ये कि अगर अभी तक आपने हमारे Sportskeeda Cricket के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले से सब्सक्राइब कर लीजिए और इसके साथ साथ यहाँ पर Sportskeeda Cricket के Facebook पेज को भी लाइक कर लीजिए ताकि क्रिकेट जगत से जुड़ी हुई सारी बड़ी और लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले आपको मिल सके। तो Asia Cup 2023 में जारी है Super 4 की जंग और यहां पर Super 4 के चौथे मुकाबले में आमने सामने दिखेंगे भारत और श्रीलंका। और अगर हम यहां पर बात करें Super 4 मुकाबले की तो ये मुकाबला खेला जाएगा कोलंबो के R. Premadasa Stadium में। और अगर हम R. Premadasa Stadium की पिच की बात करें तो जो पिच है वो स्पिनर फ्रेंडली है, यानी कि यहां पर आपको स्पिनर्स को ज्यादा मदद मिलती हुई नजर आएगी। चलिए अब बात कर लेते हैं कि वनडे इंटरनेशनल्स में दोनों ही टीमों का हेड टू हेड रिकॉर्ड क्या कहता है। तो अगर हम बात करें यहां पर हेड टू हेड रिकॉर्ड की तो पिछले 10 वनडे इंटरनेशनल मुकाबले जो इन दोनों ही टीमों के बीच खेले गए हैं वहां पर 8 मुकाबले भारतीय टीम ने अपने नाम किए और महज 2 मुकाबले श्रीलंका की टीम जीत पाई है। लेकिन अगर हम श्रीलंका की टीम की बात करें तो श्रीलंका की टीम का जो फॉर्म है वो जबरदस्त है, क्योंकि बांग्लादेश के खिलाफ जो Super 4 का वो दूसरा मुकाबला खेला गया था वहां पर श्रीलंका की टीम ने काफी अच्छे से बांग्लादेश की टीम को हराया था। जी हाँ, 21 रन से वो श्रीलंका ने जीत हासिल की थी। तो ऐसे में श्रीलंका की टीम यहां पर कहीं ना कहीं एक बड़ा चैलेंज बनकर जरूर उभर सकती है भारतीय टीम के सामने। तो देखना दिलचस्प होगा कि आखिर इस इंपॉर्टेंट मुकाबले में कौन बाजी मारता है। चलिए अब बिना किसी देरी के यहां पर शुरुआत करते हैं कि आखिर आपकी फैंटेसी 11 में कौन-कौन से वो 11 धुरंधर खिलाड़ी शामिल होंगे और इसकी शुरुआत हम यहां पर करेंगे विकेट कीपर से। और आपकी फैंटेसी 11 में एक नहीं बल्कि दो-दो विकेट कीपर होने चाहिए, जहां पर पहले विकेट कीपर बैटर होंगे आपकी फैंटेसी 11 में श्रीलंकाई खिलाड़ी यानी कि कुशल मेंडिस। कुशल मेंडिस की बात करें तो कुशल मेंडिस ने बांग्लादेश के खिलाफ वो जो Super 4 का दूसरा मुकाबला खेला था वहां पर कुशल मेंडिस ने अर्धशतक लगाया था, जहां पर उन्होंने सिर्फ 73 बॉल्स का सामना किया और अपनी इस पारी के दौरान कुशल मेंडिस ने 6 चौके और एक छक्का भी लगाया, जहां पर उनका स्ट्राइक रेट रहा 68.49 का। जी हां, तो ऐसे में श्रीलंका के खिलाड़ी कुशल मेंडिस को आप अपनी फैंटेसी 11 में पिक करना मत भूलिएगा। अगले विकेट कीपर बैटर जो आपकी फैंटेसी 11 का हिस्सा होंगे वो होंगे भारत के खिलाड़ी यानी कि ईशान किशन। चलिए तो बात हुई विकेट कीपर्स की, अब बात कर लेते हैं यहाँ पर बैटर्स यानी कि बल्लेबाजों की। और बल्लेबाजों की लिस्ट में जो पहला नाम आएगा आपकी फैंटेसी 11 के लिए वो नाम आएगा भारतीय कप्तान का नाम यानी कि रोहित शर्मा का नाम।
रोहित शर्मा की अगर हम बात करें तो Super 4 का वो जो तीसरा मुकाबला खेला गया था पाकिस्तान के खिलाफ, वहां पर रोहित शर्मा ने कप्तानी पारी खेलते हुए 56 रन बनाए, महज 49 बॉल्स का सामना करते हुए। अपनी इस पारी में रोहित शर्मा ने 6 चौके और 4 छक्के लगाए, जहां पर उनका स्ट्राइक रेट रहा 114.29 का। तो रोहित शर्मा ने पाकिस्तान के सामने अर्धशतक लगाया, उन्होंने नेपाल के खिलाफ भी अर्धशतक लगाया और रोहित शर्मा की इसी कंसिस्टेंसी को देखते हुए आप उन्हें अपनी फैंटेसी 11 में जरूर पिक करिएगा। अगले खिलाड़ी जो आपकी फैंटेसी 11 का हिस्सा होने चाहिए वो होने चाहिए भारतीय खिलाड़ी यानी कि विराट कोहली। विराट कोहली के बाद यहां पर आप अपनी फैंटेसी 11 में जरूर पिक करिएगा श्रीलंका के खिलाड़ी सदीरा समारा विक्रमा को। अगर हम सदीरा की बात करें तो बांग्लादेश के खिलाफ सदीरा ने काफी अच्छी बल्लेबाजी की, उन्होंने कमाल की बल्लेबाजी की, जहां पर सदीरा ने कुल 93 रन बनाए महज 72 बॉल्स का सामना करते हुए। अपनी इस पारी के दौरान सदीरा ने 8 चौके और 2 छक्के भी लगाए, जहां पर उनका स्ट्राइक रेट रहा 129.17 का। जी हां, सदीरा की इसी कमाल की बल्लेबाजी के लिए उन्हें उस मुकाबले में प्लेयर ऑफ द मैच का अवार्ड भी मिला। और इतना ही नहीं, अब तक Asia Cup 2023 में श्रीलंका के लिए सदीरा सबसे ज्यादा रन बनाने वाले खिलाड़ी हैं, जिन्होंने 3 मुकाबलों में अब तक 150 रन बना दिए हैं। तो ऐसे में सदीरा को आप अपनी फैंटेसी 11 में पिक करना मत भूलिएगा। अगले बल्लेबाज जो आपकी फैंटेसी 11 का हिस्सा होंगे वो होंगे भारतीय ओपनर यानी कि शुभमन गिल। शुभमन गिल की बात करें तो पाकिस्तान के खिलाफ उन्होंने कमाल की बल्लेबाजी की, जहां पर शुभमन गिल ने कुल 58 रन बनाए, जहां पर उन्होंने 52 बॉल्स का सामना किया। अपनी इस पारी के दौरान गिल ने 10 चौके लगाए, जहां पर उनका स्ट्राइक रेट रहा 111.54 का। जी हां, दरअसल अगर हम शुभमन गिल की बात करें तो पाकिस्तान के खिलाफ उनका अर्धशतक आया, नेपाल के खिलाफ उन्होंने अर्धशतक लगाया। तो गिल के इसी कमाल के परफॉर्मेंस को देखते हुए आप उन्हें अपनी फैंटेसी 11 में जरूर पिक करेगा। चलिए तो बात हुई बल्लेबाजों की, अब बात कर लेते हैं कि आखिर आपकी फैंटेसी 11 में ऑलराउंडर कौन-कौन होंगे। और ऑलराउंडर की लिस्ट में जो पहला नाम आएगा आपकी फैंटेसी 11 के लिए वो नाम आएगा भारतीय ऑलराउंडर का नाम यानी कि रविंद्र जडेजा का नाम। जी हाँ, रविंद्र जडेजा को आप अपनी फैंटेसी 11 में जरूर पिक करेगा। रविंद्र जडेजा के बाद यहाँ पर जो अगले ऑलराउंडर होंगे आपकी फैंटेसी 11 के लिए वो होंगे श्रीलंका के कप्तान यानी कि दसुन शनाका। अगर हम दसुन शनाका की बात करें तो बांग्लादेश के खिलाफ Super 4 का वो जो दूसरा मुकाबला खेला गया था वहां पर शनाका ने 9 ओवर करते हुए महज 28 रन कंसीड करे और इन 9 ओवरों में दसुन शनाका ने 3 विकेटें चटकाई, जहां पर उनकी इकोनॉमी रही 3.11 की। तो दसुन शनाका की इसी कमाल की परफॉर्मेंस को देखते हुए आप उन्हें अपनी फैंटेसी 11 में जरूर पिक करिएगा। अगले ऑलराउंडर जो आपकी फैंटेसी 11 का हिस्सा होंगे वो होंगे भारत के वाइस कैप्टन यानी कि हार्दिक पांड्या। चलिए तो बात हुई ऑलराउंडर्स की, अब बात कर लेते हैं कि आखिर आपकी फैंटेसी 11 में बॉलर्स यानी कि गेंदबाज कौन-कौन होंगे। और गेंदबाजों की लिस्ट में जो पहला नाम है आपकी फैंटेसी 11 के लिए वो नाम है भारतीय पेसर यानी कि जसप्रीत बुमराह का नाम। जसप्रीत बुमराह के बाद यहां पर जो अगले गेंदबाज आपकी फैंटेसी 11 का हिस्सा होंगे वो होंगे श्रीलंका के फिरकी गेंदबाज यानी कि महीश तीक्षणा। महेश तीक्षणा की अगर हम बात करें तो तीक्षणा ने बांग्लादेश के खिलाफ वो जो मुकाबला खेला गया था Super 4 का जो दूसरा मुकाबला था वहां पर 3 इंपॉर्टेंट विकेटें चटकाई थी। जी हां, उन्होंने पहले शमीम को आउट किया था और फिर उन्होंने एक ही ओवर में हृदय और तस्कीन को चलता किया था। तो ऐसे में महेश तीक्षणा को आप अपनी फैंटेसी 11 में जरूर पिक करिएगा। तो चलिए ये तो बात हुई फैंटेसी 11 की, अब बात कर लेते हैं कि आखिर इस फैंटेसी 11 में आपका कैप्टन और वाइस कैप्टन कौन होगा।
लेकिन उससे पहले एक छोटा सा डिस्क्लेमर आपको देना चाहते हैं, और डिस्क्लेमर ये है कि जब दोनों ही कप्तानों के बीच में टॉस हो जाए और टॉस के बाद जब दोनों ही कप्तान ऑफिशियली अपनी अपनी प्लेइंग 11 अनाउंस कर दें, उसके बाद ही आप अपनी फैंटेसी 11 को पिक करिएगा या फिर अपनी फैंटेसी 11 को एक बार फिर से चेक करिएगा, क्योंकि कई बार ये होता है कि आपकी फैंटेसी 11 में वो खिलाड़ी होते हैं जो दरअसल यहाँ पर एक्चुअल प्लेइंग 11 का हिस्सा होते ही नहीं है, और ऐसे में हम नहीं चाहते कि आपको किसी भी तरह का कोई भी नुकसान हो, इसलिए एक छोटा सा डिस्क्लेमर सिर्फ और सिर्फ आपके लिए। चलिए डिस्क्लेमर के बाद हम बात कर लेते हैं अपने एसके सिलेक्ट्स के आखिरी सेगमेंट की, यानी कि आपकी फैंटेसी 11 में आपका कैप्टन और वाइस कैप्टन कौन होगा। तो अगर हम कैप्टन की बात करें तो आप कैप्टन बनाइएगा यहां पर भारतीय खिलाड़ी यानी कि विराट कोहली को। जी हां, अगर हम विराट कोहली की बात करें तो वनडे इंटरनेशनल में श्रीलंका के खिलाफ विराट कोहली के आंकड़े काफी ज्यादा कमाल के हैं। जी हां, काफी इंप्रेसिव हैं वो आंकड़े, अगर यकीन नहीं आता तो आप ये देखिए। दरअसल विराट कोहली ने श्रीलंका के खिलाफ 50 वनडे इंटरनेशनल मुकाबले खेले हैं, जहां पर उन्होंने 2503 रन बनाए हैं और इन 50 मुकाबलों में विराट कोहली ने 11 अर्धशतक और 10 शतक भी लगाए हैं, जहां पर उनका एवरेज रहा है 64.17 का और स्ट्राइक रेट रहा है 94.23 का। तो विराट कोहली के इन्हीं जबरदस्त आंकड़ों को देखते हुए आप उन्हें अपनी फैंटेसी 11 में कैप्टन जरूर बनाइएगा। चलिए कैप्टन के बाद अब हम बात कर लेते हैं कि आखिर आपकी फैंटेसी 11 में आपका वाइस कैप्टन कौन होगा। तो अगर हम वाइस कैप्टन की बात करें तो आप यहां पर वाइस कैप्टन बनाइएगा भारतीय ओपनर यानी कि शुभमन गिल को। शुभमन गिल की बात करें तो शुभमन गिल ने यहां पर दो मुकाबलों से कंसिस्टेंसी शो की है। उन्होंने नेपाल के खिलाफ अर्धशतक लगाया, पाकिस्तान जैसी बड़ी टीम के खिलाफ अर्धशतक लगाया और इतना ही नहीं, अगर हम Asia Cup 2023 की बात करें तो शुभमन गिल अब तक भारत के लिए सेकंड हाईएस्ट रन स्कोरर है, जिन्होंने तीन मुकाबलों में 135 रन बनाए हैं। तो ऐसे में शुभमन गिल को आप अपनी फैंटेसी 11 में वाइस कैप्टन बनाना मत भूलिएगा। तो ये तो थी भारत बनाम श्रीलंका के Super 4 के चौथे मुकाबले से जुड़ी हुई पूरी की पूरी फैंटेसी 11, जिसमें हमने आपको फैंटेसी 11 के साथ साथ बताया कि आखिर इस फैंटेसी 11 में आपका कैप्टन और वाइस कैप्टन कौन होगा। तो इस बड़े और अहम मुकाबले के लिए आप अपनी फैंटेसी 11 को पिक करना मत भूलिएगा, साथ ही इस मुकाबले को खूब एंजॉय करिएगा। फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। मुझे यानी कि नीव गोस्वामी को दीजिएगा इजाजत और बाकी बड़ी क्रिकेट अपडेट्स के लिए आप लगातार जुड़े रहिएगा हमारे साथ Sportskeeda Cricket पर।